मोचपुरी पावस्टार पवन सिंग का दिवाना कौन नहीं है। वैसे होना भी चाहिए आवाज ही उनकी इतनी बहतरीन है कि जब भी उनकी आवाज सुनाई देती है फिर मुचाहे सौंग हो या फिर हो उनकी अल्बुम्स कहीं भी सभी उनके आवाज के दिवाने हो जाते हैं ऐसे में आपको याद होगा अवनेश बाबू अरे भाई तू हस के देख लू ये जान वाले सिंगर पवन सिंग के आवाज के बहुत बड़े दिवाने हैं इन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा है कि भोचपुरी में उन्हें पवन सिंग की आवाज बहुत ही बहतरीन लगती है और आपको बता दे कि भोचपुरी इंडस्ट्री में एक इकलोते अवनेश बाबू ही नहीं बलकि आधे से जादा भोचपुरी इंडस्ट्री पवन सिंग के आवाज की दिवानी है यहाँ पर अवनेश बाबू ने ये जरूर कहा कि पवन के आवाज का दिवाना हूँ as a singer वो बहुत ही अच्छा गाते हैं एक्टिंग के लिए जब पूछा गया तो अवनेश बाबू ने ये कहा कि पवन सिंग as a singer मुझे बहुत बहतरीन लगते हैं वैसे अवनेश धीरे धीरे भोजपुरी इंडस्री में नित नय मुकाम बना रहे हैं अवनेश का नाम उन सिंगरों में शामिल है जो की साफ सुतरे गाने गाते हैं अवनेश पढ़े लिखे हैं बीटेक और एमटेक की पढ़ाई उन्होंने कर ली है गुपालगन से और भोजपुरी इंडस्री में गाय की में अपना कैरियर आज माना चाहते हैं भोचपुरी इंडस्ट्री में अभी तक अबनीश बाबु ने कोई बहुत बड़ा स्टेश शो नहीं किया है लेकिन धीरे धीरे ही सही अब अबनीश बाबु स्टेश शो भी कर रहे हैं और भोचपुरी इंडस्ट्री में नया मुकाम भी बना रहे हैं गानों की दिवानगी का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने भोजपुरी इंडस्ट्री में अपने पहले गाने तुहस के देख लुए जान से ही तहल का मचा दिया है। भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिए है।